दोस्तों आपने कभी ऐसा जानवर को देखा है जिसका शरीर बुलेट प्रूफ होता है हमने अक्सर देखा है कि बुलेट प्रूफ जैकेट, बुलेट प्रूफ कार और भी काफी सारे चीजों के बारे में सुना है और जानबार भी बुलेट प्रूफ होते है ऐसा कभी नहीं सुना होगा आर्मा डीलर नामा की ये जानबार की शरीर बुलेट प्रूफ होते है आसपास कोई भी खत्रा मैसूस होने पर अपने शरीर को गोल बॉल की आकार में बदल लेते है अक्सर जंगल में घुमते घुमते कभी कबार खुनखार जानबार के सामने भी पढ़ जाते है तब अपने आपको शुरक्षित करने के लिए अपने आपको गोल बॉल आकारी में बदल जाते है और इनके बाहर की आकार बहुती ज़्यादा मजबूत होते है उनके बज़ा से कोई भी जानबार इसे मार नहीं सकते अर्मडिलक नामा की ये जानबार की सुंगने का खमता बहुती ज़्यादा होते है आप इस बात से अंदजा लगा सकते है कोई भी सीस 2-3 किलिमीटर दूर रहे तो ये सुंग कर भी बता सकते है और इनके दूर बगड़ की के बात तो ये है इनके आंकों की रोषणी बहुती ज़्यादा काम होते है और ये अर्मडिलक ज्यादा तारात को खाना तलाश करने के लिए निकल परते है तो दोस्तों आपने कभी इस आर्मडिलक नामा की जानवार के लाइप सैकल के बारे में सुना है क्या नहीं अगर ने तो ये वीडियो पूरा ज़रूर देखना क्योंकि इस वीडियो में हम बाद करने बाले हैं आर्माडिलो की लाइप सैकल के बारे में और भी आर्माडिल एक नामाग जानवार की बहुत सारे फैक्ट के बारे में जान लेंगे तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते है इनके प्रक्रिया में सबसर पहले नार और मादा की मिलन के प्रक्रिया होते है जैसे कि अपने अंदजा लगा ही सकते हैं इनके मिलन के प्रक्रिया काही मिनिटों का होता है इनके लाइप में तीनी स्टेफ होते हैं एक तो है प्रेगनेंट दूसरा है बेबी तीसरा है एडल्ट जब मिलेन का प्रक्रिया सक्रिया कर लेते हैं तब उसी तिस्तान को डूनने के लिए लग जाते हैं जहाँ पे इनके बच्चे को बहुत ही जादा सुरक्षित रहें अगर बात करें इस बेबी की खाने की इस बेबी मम्मी का दूद खाते रहते हैं इसी तरह रहते रहते हैं जब गेरा से बारा महिने के समय हो जाते हैं तब एडल इस्टेस में जाने के बाद इसी तरह कुछ दिन रहने के बाद जब एक से देड़ साल की हो जाते हैं तब फ 3.5 inz लेकर 19टेक होते हैं। इनकी वॉयोट के बारे में बात करें तो 120ний Vousm लेकर 400 गरम होते हैं। और इनको कालर के बारे में बात करें तो दो ही कालर पाई जाते हैं। एक तो है पिंगалог धूरर है वइंच जानवर की इस जानवार की प्रजाती की इस धर्ती पर लगबग 20 से भी ज्यादा प्रजाती पाई जाते हैं तो दोस्तों ये जानवार की इंफरमेशन आपको कैसा लगा कॉमेंट सेक्शन में जुरू बताएगा तो दोस्तों आज के लिए इतना ही उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आ थैंक यू पूर वाचिंग मिलते हैं अगली वीडियो पर